नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चाइनल में श्वागत है आप सभी का उम्मीद है कि आप लोग भी अच्छे होंगे आज है संडे तो मेरे कपड़े धुल गए हैं अब हम छट पे आ गए हैं तो कपड़े फेला देंगे और हमने आज बाल भी धुले हैं देर हो गई है नहाने में हमें चुप्टी का दिन है आज तो समय हो जाता है अब हम आ गए हैं तो अपने बालों में कंगी कर ले रहे हैं क्योंकि किचन में बाल तूटके विरते हैं इसलिए पहले जूड़ा लगा लेंगे और इसके बाद भी किचन में नास्ता भी त्यार करना है भी किचन में तो हम पहले बनाएंगे मीठी चटनी टमाटर की और इसके बाद भी बनाएंगे घटी चटनी है अब हमने इसमें आयल डाल दिया है और पहले जीरा जीरा डाल दिया आप सोब डालेंगे इसमें और हल्दी पाउडर थोड़ा आई लाल मिर्च थोड़ी सी धलिया तो सको न्मकड़ेंगा स्वादनुसार और इसमैं गुर्थ थोड़ा डाल देंगे दीजनेशा है जाने और इसमेंशने चीणी डाल देंगे आई इसको अलाव चिनी कर देंगे धिमे दिमेए पकेवी चतनी ये अब हम मिर्चा कट कर ले रहे हैं मिर्चे बनाएंगे ब्रेट पकोड़ा बनाएंगे ये हमने खटी चटनी बनाईए टमाटर धनिया मिर्चा डाल के और अब आलू छील लेंगे आलू मेरे तयार हो गए है छिलके आलू भोड़ लेंगे अब इसमें हम थोड़ा लाल मिर्च डालेंगे धनिया पाउडर डालेंगे और आम चूर पाउडर डालेंगे और नमक डालेंगे इसमें इसको आपस में से मिला लेंगे अब हम मिर्चे को भर लेंगे अलू भर देंगे इसमें मिर्चे मेरे भर गाएं सब तयार हो गाएं मिर्चे अब हम ब्रेड ले लिए ब्रेड को कट कर लेंगे कि ब्रेड पकोड़ा भी बनाने हैं अब ब्रेड में भी आलू भर देंगे अब हम इस में थोड़ा सा गर्म मशाला डाल देंगे और क्योंकि आप इसका बनाएंगे अलू टिक्की और रड़ा ब्रेड ब्रेड लेगे धुक्त आलू बड़ा भी बोलते हैं इसको गोल-गोल बना लेंगे अब हम इसमें डालेंगे बेसन इसमें डालेंगे नमक थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे धनिया पाउडर डालेंगे और डालेंगे हींग इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे अब पानी डालके इसको आपस मिला देंगे गड़ा गड़ा सा अब बेसन त्यार हो गया है मेरा तो आप कड़ाई चड़ा देंगे अब अब डाल दिया है मेरा तो आप कड़ाई चड़ा देंगे अब मिर्चे को बनाएंगे पहले अच्छे से सेंक लेंगे इनको अब आलू बड़ा बनाएंगे इसको आलू टिक्की भी बोलते हैं कोई आलू बड़ा बोलता इसको मेरा आलू को बड़ा भी तैयार हो गया है अब हम इनको दे देंगे नास्ता कर रहे हैं अब लोगों ने भी नास्ता कर लिया फिर इसके बाद हमने भी नास्ता किया है और नास्ता करने के बाद आराम कर ली कि आज मौसम बहुत खराब है बारिस तिन चार दिन से बरावर हो रही है बादल बहुत तेज है फिर बारिस होने वाली है और इसके बाद अभी इधर कपड़े भी पड़े हैं और जाड़ू भी लगा दी हमने तो यह कपड़े भी उठाके रख दे रहा है पोल्ड करके तो प्लीज मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें अब यह वीडियो हम यहीं से कर रहा हैं और वीडियो की करेंगे एडिटिंग अगले वीडियो में भी मिलेंगे रादे रादे